गुट मॉर्निंग बच्चों, तो आज हम इंग्लिश ग्रामर के चेप्टर ट्वंटी-फोर, कंजंक्शन की एक्सराइज नमबर बी, एंड शी फिल करेंगे, या करेंगे बच्चों? आज हम इंग्लिश ग्रामर के चेप्टर ट्वंटी-फोर, दा कंजंक्शन की एक्सराइज नमबर बी और सी फिल करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, तो देखिए जो हमारी बी नमबर की एक्सराइज है, वो क्या है? आपको क्या करना है? आपको यहाँ पर जो कंजंक्शन दी है, आपको उन कंजंक्शन से यह सारे ब्लैंक्स फिल करने हैं, ठीके? आपको जो हमारी बी नमबर की एक्सराइज है, वहाँ आपको जो यह बॉक्स दिया है, इसमें जो कंजंक्शन है, आपको उनी कंजंक्शन से यह सारे ब्लैंक्स फिल करने हैं, इसमें को फिल करना है, आपको यह सारे जो यहाँ कंजंक्शन दी है, वह कंजंक्शन इन सेंटेंस में फिल करनी है, तो चले, स्टार्ट कर देते हैं, तो देखे, जो हमारा फर्स नमबर का सेंटेंस है, वह क्या है? The boys were happy मतलब लड़के खुश थे अब क्यों खुश थे? They all passed क्योंकि वे पास हो चुके थे तो बच्चों देखी आभी तो मैंने कुछ भी नहीं बोला और लेकिन हमारे मुझे क्या निकला? वे खुश थे क्योंकि वे पास हो चुके थे लड़के खुश थे क्यों खुश थे? क्योंकि वे पास हो चुके थे तो यहाँ पर हमको क्या मिल रहा है? Reason मिल रहा है कि वे खुश क्यों थे तो इसी रिए हम यहाँ पर कौन सी कंजंक्शन का यूज करेंगे? Because कौन सी conjunction का use करेंगे बच्चो because तो हमने यहाँ पर कौन सी conjunction फिल कर दी because तो क्या हो गया sentence बोलिए they, the boys were happy because they all passed the boys were happy because they all passed तो यहाँ पर हमने कौन सी conjunction use की है because चलिए अब हम अगला sentence देखते हैं तो जो हमारा second number का sentence है वो क्या है you are so tall तुम बहुत लंबे हो blank, you cannot walk fast लेकिन तुम तेज नहीं दौर सकते हो तुम बहुत लंबे हो लेकिन तुम तेज नहीं दौर सकते हो तो बच्चो देखिए आप लंबे हो लेकिन आप तेज नहीं दौर सकते हो तो इन दौनो sentences को जोडने के लिए आप कौन सी conjunction का यूज कर रहे हो but you are so tall but you cannot walk fast मतलब क्या हुआ कि आप बहुत लंबे हो लेकिन आप तेज नहीं दौर सकते हो तो इसलिए हमने यहाँ पर कौन सी conjunction का यूज किया है but चली आप हम अपना अगला sentence देखते हैं तो third number का जो हमारा sentence है वो क्या है? fish can swim मतलब मचली तैर सकती है dogs cannot कुट्टे नहीं तैर सकते हैं तो बच्चों देखो आप जानते हो मचली तैर सकती है लेकिन कुट्टे नहीं तैर सकते हैं तो इसलिए यहाँ पर भी आप कौन सी conjunction का यूज कर रहे हो बताओ मुझे but मतलब मचली तैर सकती है लेकिन कुट्टे नहीं तो आपने यहाँ पर कौन सी conjunction फिलकिल बट चलिए आप हम अपना फोर्थ नमबर का sentence देखते हैं तो फोर्थ नमबर का जो हमारा sentence है वो क्या है? You are eat anything You can eat anything मतलब तुम कुछ भी खा सकते हो You can eat anything You can eat anything तुम कुछ भी खा सकते हो पीजा, बर्गर, ब्लैंक, सैंडविच पीजा खा सकते हो, बर्गर खा सकते हो या सैंडविच खा सकते हो तो आप यहाँ पर क्या? चॉइस दे रहे हो कि तुम कुछ भी खा सकते हो तुम पीजा भी खा सकते हो तो तुम burger भी खा सकते हो और तुम sandwich भी खा सकते हो तो choice देने के लिए हम कौन सी conjunction का use करते हैं और तो यहाँ पर क्या feel किया हमने बच्चो और तो क्या हो गया You can eat anything pizza, burger और sandwich You can eat anything pizza, burger और sandwich मतलब तुम pizza, burger और sandwich मैं से कुछ भी खा सकते हो समझाया आपको चलिए आप हम अपना अगला sentence देखते हैं तो जो हमारा six number का sentence है sorry five number का sentence है वो क्या है You ran, तुम भागे, अब तुम क्यों भागे? You were already late, क्योंकि तुम पहले से ही late थे तुम late थे, इसलिए तुम और ते भागे ना तो क्या हुआ बच्चो बताइए मुझे You ran, because you were already late तुम भागे, क्योंकि तुम पहले से ही late थे तो यहाँ पर आपने कौन सी conjunction फिल किया बच्चो? Because, you ran, because you were already late क्या हुआ बच्चो? You ran, because you were already late तो यहाँ पर हमने because conjunction को फिल किया है चली अब हम अपनी अगली conjunction अगला sentence देखते हैं तो अगला sentence क्या है? नेहा रेन फास्ट, मतलब नेहा तेज दौरती है दिया कें स्लोली और जो दिया है वो धीरे दौरती है तो क्या हुआ देखिए बच्चो? यहाँ हम एक different meaning बता रहे हैं आपको कि जो नेहा है वो तेज दौरती है लेकिन जो दिया है वो स्लोली दौरती है, धीरे दौरती है तो यहाँ पर हम कौन सी conjunction फिल कर रहे हैं? बट, तो क्या हो गया बच्चो? नेहा रेन फास्ट, बट दिया रेन स्लोली तो आपने कौन सी conjunction फिल की है? बट, नेहा रेन फास्ट, बट दिया रेन स्लोली मतलब नेहा तेज दौरती थी और लेकिन दिया धीरे दौरती थी चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं अगला है He worked hard, उसने कठिन परिश्रम किया He failed in the test मतलब उसने कठिन परिश्रम किया लेकिन वह test में fail हो गया उसने बहुत महनत की लेकिन क्या हुआ बच्चो वह test में fail हो गया तो यहाँ पर आपने कौन सी कंजंक्शन यूज की है बच्चो But He worked hard, but he failed in the test क्या किया है बच्चो He worked hard, but he failed in the test चलिए अब हमारे जो अगला सेंटेंस है वो क्या है तो जो हमारा एक नंबर का सेंटेंस है वो क्या है Priya blank, Rashi are friends मतलब Priya और Rashi मित्र हैं तो यहाँ पर आपने क्या फिल किया है बच्चो And Priya and Rashi are friends मतलब Priya और Rashi मित्र हैं, दोस्त हैं Priya और Rashi क्या है, दोस्त हैं तो आपने यहाँ पर क्या फिल किया है तो बच्चो आपको B नमबर की exercise समझ आ गई चलिए आप हम अपनी अगली exercise देखते हैं तो C नमबर की हमारी exercise है वो क्या है तो C नमबर की जो हमारी exercise है वो क्या है Join the following pairs of sentence using suitable conjunction आपको क्या करना है आपको यहाँ पर जो दो sentences के pair दिये हैं आपको उनको एक suitable conjunction को जोड़ कर लिखना है ठीक है Join the following pair of sentence मतलब आपको जो sentence के pair दिये हैं आपको उनको जोड़ करके लिखना है Using suitable conjunction Suitable conjunction का use करके तो pair का मतलब होता है दो sentence दिये हैं जोडों में दिये हैं तो आपको उन दोनों sentences को जोड़ कर लिखना है तुम्हें डॉक्तर के जाना चाहिए, क्यों जाना चाहिए, क्योंकि तुम्हें बुखार है, तो यहां बताइए बच्चों, आप कौन सी कंजंक्शन जॉइन कर सकते हो, तुम्हें डॉक्तर के जाना चाहिए, क्योंकि तुम्हें बुखार है, बच्चों मैं आपको हिंदी से इसलिए समझा रही हूँ, क्योंकि आप उस भासा को जल्दी समझ सकते हो, ठीक है, फिर आप उसको अंग्रेजी में ट्रांसफर कर सकते हो है न, कनवर्ट कर सकते हो, तो you should go to a doctor because you have fever, तुम्हें डॉक्तर के जाना चाहिए, क्योंकि तुम्हें बुखार है, तो क्या बना बताओ बच्चों उसको, जब हमने इसको किसी कंजंक्शन से जॉइन किया तो क्या बना, you should go to a doctor because you have fever तुम्हें डॉक्टर के जाना चाहिए क्योंकि तुम्हें बुखार है आपको समझाया चलिए अब अगला सेंटेंस देखिए तो जो हमारा सेंट नंबर का सेंटेंस है वो क्या है I like her मैं उसे पसंद करता हूँ अब मैं उसे पसंद करता हूँ यह देखते है She is hard working and polite वह बहुत महन्ती है और विनम्र है मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि वह बहुत महन्ती और विनम्र है ठीक है बच्चो तो देखे यहां पर हम कौन सी conjunction use करेंगे Because मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि बहर hardworking and polite है ठीक है तो क्या फिल किया हमने यहां पर Because तो sentence बताएए क्या हो गया I like her Because she is hardworking and polite क्या बना sentence बच्चो I like her because she is hardworking and polite मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि बहर hardworking और polite है तो यहां पर जो हमने conjunction का use किया है वो कौन सी है Because आपको समझाया चलिए तो आप हम अपना third number का sentence देखते हैं तो जो हमारा third number का sentence है वो क्या है Ishan went to eat ice cream Ishan has no money Ishan ice cream खाना चाहता है Ishan के पास पैसे नहीं है Ishan ice cream खाना चाहता है लेकिन उसके पास पैसे नहीं है तो बच्चों देखे यहां पर Ishan Ishan दो बार आ रहा है तो हम बार बार Ishan का use नहीं करेंगे अब हम Ishan के लिए एक pronoun का use कर सकते हैं जो कि है ही क्योंकि Ishan के पास पैसे नहीं है और वह आईस क्रीम खाना चाहता है है ना तो Ishan want to eat ice cream but अब Ishan की जगा हम क्या लगाएंगे ही क्यों लगाएंगे देखो बच्चो Ishan एक लड़का है और इसलिए हम Ishan के लिए कौन सी प्रोनाउन का use करेंगे ही अगर यहां कोई लड़की होती तो हम कौन सी प्रोनाउन का use करते शी तो क्या हो गया Ishan आईस्क्रीम खाना चाहता है लेकिन उसके पास पैसे नहीं है ठीके अब हम ऐसे बोले Ishan आईस्क्रीम खाना चाहता है लेकिन Ishan के पास पैसे नहीं है तो देखो अच्छा नहीं लग रहा न तो इसलिए हम जो हमारी second place है वहाँ हम Ishan को हटा कर क्या use करेंगे ही ओके तो कैसे बनाएंगे बताईए मुझे Ishan want to eat ice cream But He has no money But He has no money Ishan ice cream खाना चाहता है लेकिन उसके पास पैसे नहीं है Ishan want to eat ice cream But he has no money क्या हुआ बच्चो Ishan want to eat ice cream But he has no money आपको समझाया चलिए तो अब हम अपना अगला sentence देखते हैं तो जो हमारा four number का sentence है वो क्या है बच्चो देखिए तो fourth number का जो हमारा sentence है वो क्या है We sang an old song मतलब हम पुराने गाने गाये हमने एक पुराना गाना गाया We sang a melodious song मतलब हमने एक melodious song गाया तो बच्चो देखिए हम इन दौनों sentence को जोडने के लिए जिस conjunction का use करेंगे वो क्या है and ठीक है तो हमने एक पुराना और एक melodious song गाया मतलब हमने एक पुराना और melodious song गाया चलिए तो देखते हैं इसको हम कैसे बनाएंगे we sang an old song and melodious song we sang an old song and a melodious song मतलब हमने एक पुराना गाना और एक melodious song गाया हमने एक old song and a melodious song गाया मतलब we sang an old song and melodious song तो बच्चो आपको जो हमारा फोर्ट नंबर का sentence है वह समझ आया चलिए तो आप हम अपना आगला फिफ्ट नंबर पर जो हमारा sentence है उसको देखते हैं तो फिफ्ट नंबर पर जो हमारा sentence हो क्या है तो फिफ्ट नंबर पर जो हमारा sentence है वो क्या है this tower is tall मतलब यह tower लंबा है I cannot climb it मैं इसे नहीं चर सकता यह टावर लंबा है इसलिए मैं इसे नहीं सर सकता हूँ तो बच्चों कैसे बनाएंगे बताईए This tower is tall so I cannot climb it तो यहाँ पर हमने कौन सी कंजुंक्शन का यूज किया है So, this tower is tall so I cannot climb it मतलब यह टावर लंबा है इसलिए मैं इसे नहीं चर सकता हूँ तो this tower is tall so I cannot climb it तो आपको समझाया यहाँ पर आपने कौन सी कंजुंक्शन का यूज किया So, यह टावर लंबा है इसलिए मैं इसे नहीं चर सकता हूँ This tower is tall so I cannot climb it चलिए आप हम अपना 6 नंबर का sentence देखते हैं तो जो हमारा 6 नंबर का sentence है वो क्या है Is this question easy? It is difficult यह question आसान है या फिर कठिन है तो यहाँ पर देखिए आप कौन सी कंजुंक्शन का यूज करेंगे और कौन सी कंजुंक्शन का यूज करेंगे और कि यह question जो है वो आसान है या फिर कठिन है तो आप कौन सी कंजुंक्शन यूज कर रहे है और तो आप कैसे यूज करेंगे आप यह it is और बार बार नहीं लगाएंगे तो आप बोलेंगे This question is easy और difficult क्या बोलोगे आप This question is easy और difficult मतलब यह question आसान है या कठिन क्या यह question आसान है या कठिन Is this question is easy Is this question easy और difficult क्या हुआ बच्चों बताइए आप मुझे Is this question easy और difficult तो आपकी यहाँ पर जो conjunction यूज हुई है वो क्या है और ओके चलिए अब हम अपना 7th number का sentence देखते हैं तो जो हमारा 7th number का sentence है वो क्या है The principal caught them at the gate Principal ने उन्हें gate पर पकड़ा They came late क्यूं पकड़ा क्यूंकि वे late आए थे तो क्या हुआ बच्चों बताइए The principal caught them at the gate Because they came late Principal ने उन्हें दरबाजे पर पकड़ा Because क्यूंकि They came late क्यूंकि वे late आए The principal caught them at the gate Because they came late क्या हुआ बच्चों The principal caught them at the gate Because they came late तो यहां पार जो हमारी कंजुंक्शन यूज हुई है वो क्या है Because है ना तो क्या sentence बना बताइए The principal caught them at the gate Because they came late चलिए आब हम अपना अगला sentence देखते हैं तो जो हमारा 8th number का sentence है वो क्या है Mr. Josie is a good teacher Mr. Josie एक अच्छे अध्यापक है he is strict लेकिन वो strict है कैसे हैं वो strict है तो बच्चो Mr. Josie अच्छे अध्यापक तो हैं लेकिन थोड़े strict हैं तो आप यहां पर कौन सी conjunction का use करेंगे but कौन सी conjunction का use करेंगे but तो देखिए क्या बना Mr. Josie is a good teacher but he is strict Mr. Josie is a good teacher but he is strict मतलब Mr. Josie एक अच्छे अध्यापक हैं लेकिन वो है strict हैं तो आज आपको homework में English grammar K chapter 24 की exercise number B और C अपनी English grammar की fair notebook में लिखनी हैं क्या करना हैं बच्छों आज आपको homework में English grammar K chapter 24 की exercise number B और C अपनी English grammar की fair notebook में लिखनी हैं साफ और सुन्दर writing में ओके तो आज के लिए बस इतना ही चलिए गुड़ बाई झाल झाल